हमारे माँ बाप ना काफी एडवाइस देते हैं,
बैठो बेटा, बहुत कुछ समझना है जिंदगी में।
उनका इंटेंशन हमेशा अच्छा ही होता है, पर उनका इंटेंशन कितना भी अच्छा हो, हर एक चीज उनके मुंह से निकलती है वो सही हो ऐसा जरूरी तो नहीं है ना।
ऐसा नहीं हो सकता, कह दो कि यह झूठ है।
जिसके तीन पॉसिबल रीजंस हैं। पहला, जनरेशन गैप, जहां वो नहीं समझते हैं इवॉल्विंग ट्रेंड्स क्या हैं कैसे। दूसरा, वो काफी डरते हैं रिस्क लेने से, उन्हें लगता है रिस्क फ्री लाइफ या फिर कम रिस्क वाली लाइफ इज एक्चुअली बेटर। और तीसरा, उन्हें लगता है कि age is equal to experience, knowledge, जो सही होना इज नॉट नेसेसरी। यहां इस वीडियो में मैं आपके साथ में कुछ कॉमन पेरेंटल एडवाइस शेयर करना चाहूंगा जो मेरे हिसाब से नॉट नेसेसरीली हमेशा सही होते हैं। एंड इफ इन केस अगर आपको उसके ऊपर फॉलो करना भी है तो you should definitely go for deeper research. अपने आप से काफी सवाल कीजिए, उनसे काफी सवाल कीजिए, बहस मत कीजिए, सवाल कीजिए, so that you understand each and everything before you actually try to implement जो भी वो आपको फॉलो करने के लिए बोल रहे हैं। क्योंकि ultimately what matters is a right decision to be taken, ना कि ये कि आपने blindly अपने माँ बाप की सुन ली और बाद में आप रिग्रेट कर रहे हो। Advice number one, keep all savings in bank. हाँ, मैं समझता हूं वो चाहते हैं कि आपका पैसा सेफ रहे, आपके बैंक अकाउंट में रहेगा, आप जब भी यूज करना चाहें कर सकते हैं ऑल that. पर जो आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलता है उन बैंक के द्वारा, वो आपके रेट ऑफ इन्फ्लेशन से बहुत ही ज्यादा कम होता है। जिसका मतलब है कि अगर आप बैंक में पैसा रखते हो, you are actually losing the value of your money. तो सेविंग्स अकाउंट में पैसा रखने से अच्छा है कि आप सही जगह पे इन्वेस्ट करें पैसे को, यूटिलाइज योर मनी। दूसरी एडवाइस, प्रॉपर्टी खरीदो और सिर्फ प्रॉपर्टी खरीदो। यार देखो, जब ना हम यंग हुआ करते थे या वो यंग हुआ करते थे उनके इनिशियल वर्किंग ईयर्स से, तब जो मार्केट था वो कंप्लीटली डिफरेंट था and what exactly it is right now. पर ये सभी चीजें चेंज होने के बाद में भी उनका जो इंटेंशन है, जो थॉट प्रोसेस है, वो अभी भी सेम ही है कि भाई आपको प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट कर देना चाहिए, वही आपका सही तरीका है पैसों को यूज करने का। उस टाइम पे जो आपको रिटर्न्स मिलते थे प्रॉपर्टी के प्राइस बढ़ने के बाद में, वो अब इतना ज्यादा नहीं होता है और कुछ केसेस में तो वो रिड्यूस भी हो जाता है प्राइस। और जो आपको इन प्रॉपर्टीज को यूज करके रेंट मिलता है वो भी is not necessarily always amazing कि आपको एकदम सही रिटर्न मिल गया अपने पैसे का। तो अगर आप ये पर्टिकुलर डिसीजन लेते हैं, you always need to do proper research, कौन से एरिया में कितना रेंट मिलेगा, कितना वहां पे ग्रोथ के चांसेस हैं, and all that, you should always think about all those things. तीसरी एडवाइस, क्रेडिट कार्ड कभी मत लेना बेटा। यार देखो, ये बात अगेन डिबेटेबल हो सकती है, पर अगर आपको क्रेडिट कार्ड सही से यूज करना आता है, you can actually get a lot of things जो आपको रिवॉर्ड के तौर पे मिल जाती है when you are using your credit card. तो मेरे हिसाब से क्रेडिट कार्ड यूज करना smartly is a very very good idea. आप तभी क्रेडिट कार्ड यूज करो जब आपको पता है कि आप उसको रीपे कर पाएंगे टाइम पे, क्योंकि क्रेडिट कार्ड को एक तरीके से वो लेना कि ये एक्स्ट्रा सोर्स ऑफ इनकम हो सकती है, दैट इज एब्सोल्युटली रॉन्ग। अगर वो है तो बात मानो माँ बाप की, अगर वो नहीं है तो you should definitely use credit card. चौथी एडवाइस, ब्रांडेड मतलब कि पैसा वेस्ट। I am sure आपके माँ बाप भी आपको ये बोलते होंगे कि तुझे जीन्स तीन हजार चार हजार की क्यों लेनी है जब तुझे दो सौ तीन सौ चार सौ रुपए में बाहर नॉन ब्रांडेड वाली जीन्स मिल जाती है, क्योंकि अल्टीमेटली आपको पहनना ही तो है कपड़ों को। यार देखो, मेरा खुद का पर्सनल एक्सपीरियंस बोलता है कि जो ब्रांडेड चीजें होती है वो बहुत ज्यादा ड्यूरेबल होती है, चलती है, टिकती है, फिट अच्छा होता है, you actually feel good in that. और वो जो फीलिंग है वो सिर्फ इसलिए नहीं है कि वो आपने पैसा ज्यादा खर्चा करा हुआ है, there is a reason. I am not saying कि आपको बहुत ही बड़े ब्रांड्स, बहुत ही एक्सपेंसिव लग्जरी ब्रांड्स में खर्चा करना चाहिए, पर If in case you would prefer something जो एकदम बेसिक लोकल से ज्यादा थोड़ा सा बेहतर है, I am not talking about something जो बाहर से इंपोर्ट हो रही है, पर अगर इंडिया में भी बनी हुई है a good nice branded thing, वो आपके लिए हमेशा ज़्यादा चलेगी। तो वहाँ पे आपके पैसे का जो रिटर्न है वो मेरे हिसाब से बहुत बेहतर है in comparison to a local thing. तो इस चीज़ के बारे में भी थोड़ा एक्स्ट्रा सोचना। पांचवी एडवाइस, अगर आपको इन्वेस्ट करना ही है तो गवर्नमेंट स्कीम्स में करो, क्योंकि उससे बेहतर कुछ नहीं है। नहीं भाई, मैं पर्सनली ऐसा नहीं मानता हूं। मैं ऑफकोर्स मानता हूं कि गवर्नमेंट स्कीम्स काफी सारी काफी अच्छी होती है, पर not necessarily always everything. Reasons, काफी सारे केसेस में लॉक इन पीरियड्स काफी बड़ा होता है, रेट ऑफ इंटरेस्ट आपको काफी कम मिलती है। इन मोस्ट केसेस जो इन्फ्लेशन रेट है उसी के बराबर बराबर रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलती है, जो आपको पैसे को पैसा ही रखता है, यानी कि एक लाख को एक लाख ही रखने वाला है दस साल बाद में भी। रिटर्न्स बेटर कुछ मिलते नहीं है। तो इससे बेहतर अगर आपको कुछ करना है तो गुड स्टॉक्स हैं, म्यूचुअल फंड्स है, एसआईपीज है, इन चीजों में आप इन्वेस्ट कर सकते हैं to fetch high rate of interest. Chhathi advice, हाँ बेटा अगर तुझे स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करना ही है तो कर ले, पर सिर्फ और सिर्फ इंडियन स्टॉक मार्केट में ही करना, क्योंकि उसके अलावा सब कुछ आपको बर्बाद कर देगी। यार बहुत ही बेसिक सी चीज है कि ये पर्टिकुलर चीज इज एक्चुअली नॉट ट्रू, क्योंकि इंडियन स्टॉक मार्केट भी उतना ही वल्नरेबल है जितना एक फॉरेन मार्केट। जस्ट बिकॉज आपने उन कंपनीज के नाम सुने हुए हैं डजंट मीन कि आपको उसके बारे में सब कुछ पता है। आप कहीं के भी स्टॉक मार्केट की बात करो, you always will have to do your research. और अगर आप वो चीज करते हो तो कैलकुलेटेड रिस्क लेने के लिए of course you can always invest in something which is beyond Indian stock market. सातवीं advice, government jobs are much better than private job. Not really. I mean मैं ये नहीं बोल रहा हूं कि गवर्नमेंट जॉब्स खराब होती है और सारी की सारी जॉब्स एक्चुअली में बेटर होती है, ऐसा नहीं है। काफी सारी गवर्नमेंट जॉब्स में आपके पास में ग्रोथ नहीं होती है, अपॉर्चुनिटीज काफी कम होती है। जो आपका फाइनल डेस्टिनेशन हो सकता है वहां पे आपको काफी कॉम्प्रोमाइजेस करने पड़ते हैं। You also go through a lot of mental health issues जो प्राइवेट में भी होता है, पर हाँ वहां पे boss is actually the boss. हाँ मैं मानता हूं स्टेबिलिटी वाइज काफी सही होते हैं गवर्नमेंट जॉब, पर ये स्टेबिलिटी उन लोगों के लिए काफी बेहतर रहेगी जिन्हें रिस्क नहीं लेना है, जिन्हें बस एकदम आराम तो आराम से जिंदगी निकालनी है, उनको कुछ नहीं करना है, जहां पे है वहां पे ही वो वहीं से निकलना चाहते हैं, उनको बहुत ही स्लो और एकदम नॉर्मल लाइफ चाहिए जहां पे आपके दफ्तर, बीवी और घर के अलावा आपके पास में कुछ नहीं है। और अगर आप ऐसे यंगस्टर हैं जो चाहते हैं कि आप जॉब को स्विच करेंगे, प्राइवेट जॉब करेंगे, वहां पे अच्छी अपॉर्चुनिटीज को ग्रैब करेंगे, ज्यादा पैसा कमाएंगे, नई नई चीजें सीखेंगे, तो आपके लिए काफी बेहतर रहेगा प्राइवेट जॉब्स करें। आठवीं एडवाइस, टेकिंग लोन्स। अब ये एडवाइस थोड़ी सी कंट्रोवर्शियल सी है। काफी सारे parents एडवाइस करते हैं अगर आपको किसी भी चीज की जरूरत है you can always look for taking loan, पर मेरे हिसाब से you should always avoid loans, क्योंकि कॉम्प्लेक्सिटी काफी होती है, इंटरेस्ट रेट काफी हाई होते हैं और काफी सारे बाह्य प्रपंच में पड़ने के जो चांसेस होते हैं वो बहुत हाई होते हैं। हाँ, काफी बार ऐसा होता है कि अगर आपको घर लेना है, कि किसी चीज की बहुत ही नीड है, तो of course you will have to take all that loan. पर काफी सारे केसेस में काफी सारे यंगस्टर्स इस तरीके की हैबिट बना लेते हैं कि they will actually take loan for personal travel expenses and the personal expenses as well. अगर ये चीज करनी है तो मेरे हिसाब से क्रेडिट कार्ड यूज करो ताकि आप 55 डेज में पे कर दोगे, कोई आपको इंटरेस्ट रेट भी नहीं देना पड़ेगा। पर taking a personal loan is actually very bad idea.
At a very very high interest rate. और यही एक रीजन है कि काफी सारी कंपनीज आपको पर्सनल लोन के लिए रेगुलरली कॉल करती रहती है, क्योंकि this is actually a huge huge फंदा जो आपको फंसा देता है in very very high interest rate. Starting में छोटे छोटे प्रोमिसेस किए जाते हैं, आपको दो परसेंट चार परसेंट देना है, पर ultimately you end up losing everything. और आखिरी advice, advice number nine, which is only one job is enough for you. Absolutely not. Side income होना, पैसिव इनकम के सोर्सेस होना इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। इसी वजह से ये चैनल को स्टार्ट किया गया था and this is exactly what I would suggest you now as well. अगर आप कोई भी काम कर रहे हैं साथ में आपके पैशन से रिलेटेड, इंटरेस्ट से रिलेटेड, अगर आपने और कोई साइड इनकम स्टार्ट करी है, it is always going to be a very very good idea. अगर आप एक कन्वेंशनल जॉब कर रहे हैं, एक नॉर्मल प्राइवेट जॉब कर रहे हैं, उसी के साथ में अगर आप अपने पैशन को फॉलो करते हो, कुछ अनकन्वेंशनल कर रहे हैं, कुछ ऐसा इंटरेस्टिंग सा कर रहे हैं, तो वो आपको जिंदा भी रखेगा, आपको इंटरेस्ट भी आएगा और साथ में एक्स्ट्रा पैसा भी आएगा, which is always a good idea. तो ये तो सिर्फ कुछ एडवाइसेस हैं, और भी एडवाइसेस हैं जहां पे मैं डेफिनेटली सोचता हूं कि काफी सारी बार हम लोगों के दिमाग में आता है कि अरे यार पापा, अरे यार मम्मी, मत बोलो ये चीज। अगर इस तरीके के ख्याल दिमाग में आते हैं, it is always a good idea not to say no directly, not to insult them directly, सीधा उल्टे सीधे जवाब मत दे दो, पर आपको करना ये पड़ेगा कि रिसर्च करो, लॉजिकल थिंकिंग रखो, उनको भी समझाने की कोशिश करो कि क्यों आपको लगता है कि उनका जो सजेशन है, उनकी जो एडवाइस है वो गलत आपको लगती है। उससे क्या होगा ना कि वो भी धीरे धीरे कहीं ना कहीं नई नई चीजें सीखेंगे और आपके लिए भी बेहतर होगा डिसीजन लेना, क्योंकि इरिटेट हो जाना, उल्टे सीधे जवाब देना is actually not the solution. ये मत सोचना कि being a rebel is always a cool idea, it is actually not. घर वालों की इज्जत करो, हर किसी के थॉट प्रोसेस गलत हो सकते हैं, आपकी भी गलती काफी बार होती है जो वो अग्री नहीं करते हैं, जहां पे वो एक्चुअली में सही भी होते हैं। तो इसीलिए जब भी कोई एडवाइस आपको मिलती है किसी से भी, always make sure you are doing a research on that before you actually follow और नॉट फॉलो दैट. और इस वीडियो में सिर्फ इतना ही शेयर करना चाहता था। अगर आपको लगता है ये वीडियो थोड़ा सा भी लॉजिकल है, जाने के पहले लाइक कर देना, शेयर कर देना, बिकॉज वाई नॉट. बाकी मैं मिलूंगा आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and keep hustling.